Accounting No Problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT Teleprime के इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे कि Teleprime में Receipt Voucher क्या है और उसमें Transaction कैसे Record करते हैं इस सब पहले वाली वीडियो में हमने आपको Teleprime में Company Features और Configuration क्या है इनके महत्व और उप्योग के बारे में बताया था अब इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Receipt Voucher के बारे में और इसे के साथ हमारा Tele में Transaction Record करने का काम भी शुरू हो जाएगा जो की Accounting का मूलाधार है एक बार फिर से हम आपको निवेधन करना चाहेंगे कि आपको सिर्फ वीडियो देखने से लाव नहीं होगा यदि आप इस वीडियो का सही इलाव लेना चाहते हैं तो जैसा आपको वीडियो में समझाया गया है ठीक उसी तरह दो तीन बार प्रैक्टिस ज़रूर करें तो चलिए आगे बढ़ते हैं और उससे पहले हम एक बार फिर Receipt Voucher के बारे में समझ लेते हैं जब व्यवसाय में नकदी या बैंक के माध्यम से व्यवसाय का स्वामी कोई पुझी लाता है या किसी ग्रहक से पेमिंटी आइडवांस प्राप्त होता है या किसी अन्य कारण से प्राप्ती होती है तो इस तरह के ट्रांजेक्शन को Receipt Voucher में रिकॉर्ड किया जाता है यहां एक बहुत ये महत्वपून बात ध्यान रखें कि कैश से प्राप्त होने वाली कोई भी राशी यानि प्राप्ती इस वाउचर में नहीं आएगी उसका कारण यह है कि टैली ने सेल्स के लिए अलग से वाउचर बना रखा है ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करने से पहले कुछ महत्वपून बातें फिर से दोहरा लेते हैं जब भी कोई transaction होता है तो उसे record करने के लिए सबसे पहली step है कि हम ये पहिचाने कि transaction किस voucher में record होगा और ये हम आपको किसे भी transaction को देख कर कैसे पहिचाने कि उसे tally में किस voucher में record करना हैं येवाली वीडियो में बता चुके हैं ट्रंजेक्शन पहचानने वाली वीडियो में हमने receipt voucher से संबंधित कुछ transactions छाट लिये थे, उन्हें transactions को हम tally में record करेंगे Receipt voucher में काम करने से पहले हम आपको याद दिला दें कि manual accounting की process के बीच हमने आपको journal में entry करने के कुछ नियम बताए थे और चुकि tally में हम journal के स्थान पर vouchers का उपयोग करते हैं, इसलिए journal के वो ही नियम यहाँ भी लागू होंगे सबसे पहला नियम है, आप transaction सामने रख कर ये देखें कि प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं, उनका नाम क्या है या आप उनका क्या नाम दे सकते हैं दूसरा नियम, दोनों खाते किस प्रकार के हैं, जैसे परस्नल अकाउंट, रियल अकाउंट या नॉमिनल अकाउंट तीसरा नियम, इन दोनों खातों के बारे में golden rules of accounting क्या कहते हैं, यानि इन में से कौन सा अकाउंट डेबिट होगा और कौन सा क्रेडिट होगा तो आए इन नियमों के साथ आगे काम करते हैं हमारा पहला ट्रांजिक्शन है एक अप्रेल को हम व्यापार प्रारंध करने के लिए एक लाख रुपे नकत पूंजी यानि कैपिटल लाए अब हमारा पहला सवाल है इस ट्रांजिक्शन में प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं ट्रांजिक्शन को ध्यान से देखें यहां नकदी आई है तो यह हुआ एक खाता अब दूसरा खाता देखते हैं नकदी कौन लाया है? हम यानि व्यापार का स्वामी नकदी लाया है जैसा कि हमने आपको Capital की परिभाशा में बताया था कि जब कोई व्यक्ति अपने व्यापार में कोई संपत्ती या माल या नकदी लाता है तो ये उसकी पूझी कहलाती है तो ये हुआ हमारा दूसरा खाता यानि इस ट्रांजिक्शन से प्रभावित होने वाले दो खाते हैं नकदी यानि कैश और पूझी यानि कैपिटल दूसरा सवाल है खाते किस प्रकार के हैं इसका निडियाब ताइप्स of accounts की definitions को ध्यान में रखकर कर सकते हैं और इसके बारे में हम आपको detail में हमारी video definition of account और types of accounts में पता चुके हैं Types of accounts के आधार पर हम ये कह सकते हैं कि नकदी का खाता real account है और पूझी यानि capital का खाता personal account अब तीसरा सवाल है कौन सा खाता डेबिट होगा और कौन सा क्रेडिट इसके बारे में हम आपको golden rules of accounting वाली वीडियो में समझा चुके हैं देखें पूंजी आई यानि प्राप्त हुई है और इसे देने वाला है capital account जो की personal account है और personal accounts के लिए golden rules of accounting है देने वाले को credit करो यानि credit the giver इसका मतलब यह हुआ कि capital account credit होगा अब हम देखते हैं दूसरा खाता जो cash का है व्यापार में cash आया है और cash real account है और real accounts के लिए golden rules of accounting है जो वस्तू व्यापार में आये उसे debit करो debit what comes in इसका मतलब यह हुआ कि cash account debit होगा तो चलिए टैली में इस transaction को record कर लेते हैं टैली में जैसे ही हम कोई company open करते हैं तो सबसे पहले gateway of tally की screen दिखाई पड़ती है और इसे हम tally में जाने का main gate यानी मुखे दर्वाजा भी कह सकते हैं यहां आपको अलग-अलग headings जैसे masters, transactions, utilities और reports दिखाई पड़ रहे हैं और इनके अंतरगत कुछ options भी दिखाई पड़ रहे हैं हम masters के अंतरगत आने वाले तीनों options का उपयोग करते हुए आपको layers create करना और उन्हें alter और delete करना बता चुके हैं आज हम transactions heading के अंतरगत आने वाले पहले option vouchers जिसे हम accounting vouchers भी कह सकते हैं में काम करने जा रहे हैं इसके सहदा से आप अपनी company में होने वाले सभी transactions को record कर सकते हैं vouchers के लिए keyboard पर VE को press करें देखे V press करते ही accounting vouchers creation screen आगे है इसमें दिखाई पड़ रहे right button bar को हम 5 भागों में बाच सकते हैं हम आगे बढ़ते हुए इन सभी के बारे में जानेंगे अभी आप ये जो भाग देख रहे हैं इसमें हमें सभी तरह के vouchers मिलते हैं आगे बढ़ने से पहले आपको कुछ बाती चेक कर लेनी चाहिए जिसे की आगे काम करने में दिक्कत ना आए पहला F12 की सहायता से कुछ configurations चेक कर लें कीबोर्ड पर F12 की प्रेस करें और यहां Show More Configuration यदी No हो तो Bakespace की से उस पर जाएं और Yes टाइप करके Enter प्रेस करें देखें यहां यह पहला Option है Use Credit or Debit Instead of To or Buy During Voucher Entry यह हमें Yes चाहिए यदी No हो तो इसे Yes कर लें और यह सात्वा Option Skip the Date Field During Voucher Creation हमें No चाहिए यदी यह Yes हो तो इसको No करके Enter प्रेस कर दें यहां दिखाई पढ़ रहे सभी Options को ज्यादा Detail में हम आपको आगी समझाएंगे अभी इंक Changes को Accept करने के लिए Ctrl और A Keys को प्रेस करें आईए अब दूसरी बात शेक कर लेते हैं यहां Change Mode दिखाई पढ़ रहा है और इसकी Short Cut Key है Ctrl और H हम Ctrl और H Keys को प्रेस कर रहे हैं यहां List of Modes दिखाई पढ़ रही है जिसमें दो Modes है Double Entry और Single Entry अभी हम Double Entry Mode में काम करना चाहते हैं यदि यह Highlighted हो तो Escape Key से पहले वाली स्क्रीन पर आ जाएं और यदि Highlighted ना हो तो Mouse से Double Entry को Select करके Enter Press करें इन दोनु Modes के बारे में हम आपको आगे समझाएंगे अभी हमने जो Changes किये हैं इनका प्रभाव हमारी Company के सभी Vouchers पर तब तक रहेगा जब तक कि हम फिर से कोई Changes नहीं कर लेते आईए अब Accounting Vouchers पर काम करते हैं राइट बटन बार में सभी Vouchers के नाम और उनके नाम के आगे उनके Shortcuts दिखाई दे रहे हैं Receipt Voucher के लिए F6 Key को Press करें देखे ऐसा करते ही Receipt Voucher Creation Window Open हो गई है अभी हम Date पर हैं आपको जिस तारीख में ये Voucher बनाना है वो तारीख यहां पर टाइप करें हमें एक अप्रेल में ही इस Voucher को बनाना है इसलिए हम Enterprise करके आगे बढ़ रहे हैं इसमें Particular में CR यानी Credit उपर आ रहा है जबकि हमने Manual Accounting की Process में Journal में आपको बताया था कि Debit उपर आता है और Credit नीचे आता है पर टैली ने हमारी सुविधा के लिए इसे उल्टा कर दिया है यहां पहले Credit आ रहा है Credit में हमें जिससे रुपया प्राप्त हो रहा है उस Leisure का नाम लेना होता है जैसे कि कोई Party का Account या कोई Income Account या Capital Account हो सकता है इसके बार Debit में हमें जिस तरह से रुपया प्राप्त हो रहा है जैसे Cash या Bank के माध्यम से तो उसका Account लेना होता है ध्यान रखें, Receipt Voucher में देने वाले का Account हमीशा पहले आता है और वो Credit होता है और जिस तरह से रुपया प्राप्त होता है जैसे Cash या Bank Account के माध्यम से वो बाद में आता है और वो Debit होता है Date के बाद हम Enterprise करके Credit पर आ गए हैं देखिए Right Side में एक List of Ledger Accounts आ रही है इस List में से आपको वो Ledger सेलेक करना होगा जिसे Credit करना है उसके लिए उस Ledger के नाम का पहला अक्षर टाइप करें हम Capital Account के लिए C टाइप कर रहे हैं देखिए ऐसा करते ही टाइप किये गए अक्षर से शुरू होने वाले सभी नाम हाइलाइट हो गए हैं आप अप या Down Arrow से उस पर जाकर के Enterprise करें अब Credit में Amount टाइप करें और Enterprise करते ही नीचे वाली लाइन में DR दिखाई पड़ रहा है Enterprise करें अब यहां Debit में पहले बताय अनुसार लेजर सेलेक करें हमें Cash Account debit करना है इसलिए उसे सेलेक कर रहे हैं देखे ऐसा करते हमने जो राशी Credit में लिखी थी वही राशी debit में भी आ गई है अब Enterprise करें अब narration में आपने उपर जो transaction record किया है उसका संग शिप्त विवरंट दे दे यहां पर हमने लिखा 20 rupees 1 lakh cash brought in by the proprietor as capital अब Enterprise करते हुए इस window को accept कर लें Skip key से वापस gateway of tally पर चलते हैं चलिए अब हम देखते हैं दूसरा transaction एक मही को हमने जो माल किसी व्यक्ति को अशोग Traders से दिलवाया था अशोग Traders से हमें उसका commission 5000 rupees चेक द्वारा प्राप्त हुआ जो हमने State Bank of India के खाते में deposit किया अब देखते हैं प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं देखे commission प्राप्त हुआ है यानि एक खाता है commission received का दूसरी बात commission किस तरह प्राप्त हुआ है cash या bank के माथम से तो हमें check प्राप्त हुआ है और check bank में जमा होगा यानि दूसरा खाता है bank का दूसरा सवाल है खाते किस प्रकार के हैं तो देखिए commission received का खाता nominal account है और bank का खाता personal account अभी हमने जो निर्ने किया है accounts का उसे confirm करने के लिए हम list of accounts पर चलते हैं यहाँ आप देख सकते हैं commission received nominal account है और bank का खाता personal account है तो यहाँ से हमने confirm कर लिया है कि दोनों खाते किस प्रकार के हैं अब तीसरा सवाल है कौन सा खाता debit होगा और कौन सा credit देखिए commission प्राप्त हुआ याने आई हुई है अब चुकि यह nominal account है और nominal accounts के लिए golden rules of accounting है सभी आमदनी और लाभू को credit करो credit all incomes and gains मतलब commission account credit होगा अब हम देखते हैं दूसरा खाता जो bank का है चुकि bank में पैसा आ रहा है यानि पाने वाला bank है और यह personal account है और personal accounts के लिए golden rules of accounting है debit the receiver यानि पाने वाले को debit करो मतलब bank account debit होगा जैसा हमने आपको list of accounts वाले वीडियो में बताया था हम उसी तरीके से इसे confirm कर लेते हैं उसके लिए पहले हमें ये देखना होगा कि इस transaction का दोनों खातों पर क्या प्रभाव पढ़ रहा है commission प्राप्त हो रहा है मतलब commission account का balance बढ़ेगा और commission की राशी bank में जमा होगी तो bank का balance भी बढ़ेगा देखे list of accounts में commission received income के अंतरगत आता है और इसका नियम है यदि balance increase हो तो उसे credit करो अब bank account देखते हैं bank account assets में आता है और इसका नियम है यदि balance increase हो तो उसे debit करो यानि ये confirm हो गया कि हमने golden rules of accounting की सहायता से जो नड़ने लिया था वस सही है चलिए अब tally में इस transaction को record कर लेते हैं voucher creation screen पर जाने का एक तरीका और भी है उसके लिए go to पर mouse से click करें या alter और g press करें देखिए यहाँ पर सबसे पहला option है create voucher इस पर mouse से click करके enter प्रेस करें यह देखिए voucher creation screen आ गई है यहां हम आपको एक बहुत ही महतुपन बात बता दें कि go to की साहता से voucher creation screen पर जाना तब ज्यादा उपयोगी है जब आप tally में कहीं कोई काम कर रहे हैं जैसे कोई voucher बना रहे हैं या कोई reports आपने उपन की हुई है और उसे बीच आपको को कोई दूसरा voucher बनाना हो तो पहले के काम को बंद किये बगेर ही go to की साहता से आप नया voucher उपन कर सकते हैं चले अब tally में इस transaction को record कर लेते हैं यहां receipt voucher की window ही आ रही है क्योंकि अभी हमने इसके पहले receipt voucher का ही उप्रोग किया था और यदि नहीं आ रही हो तो उसके लिए F6 key को press करें यहां पर voucher की date डालें एंटर प्रेस करें क्रेडिट में जिस से या जिस बिहाफ पर प्राप्ती हुई है उस leisure का नाम सेलेक करें जैसे यहां हम commission received account सेलेक कर रहे हैं एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ें यहां amount type करें एंटर प्रेस करें अब यहां DR ही रहने दें एंटर प्रेस करें यहां debit में आपको उस bank का नाम सेलेक करना होगा जिसमें आपने check deposit किया है हमने SBI में check deposit किया है इसको हम सेलेक कर लेते हैं देखिए debit में भी वही amount आ रहा है जो हमने credit में type किया था एंटर प्रेस करें देखिए ऐसा करते ही bank location window आएगी जिसमें right side में एक list दिखाई पड़ेगी और यदि list ना दिखाई थे तो space bar प्रेस करें और list में से transaction type सेलेक करें हम check सेलेक कर रहे हैं अब अब अंटर प्रेस करें instrument number में आपको जो check प्राप्त हुआ है उसका number टाइप करना है उसके बाद अंटर प्रेस कर दे instrument date में जिस तारीख का check है वो तारीख टाइप करें और फिर अंटर प्रेस करें अब यह देखिए bank के सामने हमारा करसर आ गया है पर यहाँ पर कुछ type करने की कोशिश अगर हम कर रहे हैं तो वो type नहीं हो रहा है बलकि right side में list of banks आ गई है यदि यह list ना आए तो space bar प्रेस करें ऐसा करते ही right side में list of banks आ जाएगी इसमें down arrow key से specify bank पर जाएं और enter प्रेस करें ऐसा करते ही आप से bank का नाम पुछा जाएगा आपको जिस bank का चेक मिला हो उसका नाम टाइप करें और enter प्रेस करतें अब यहां पर narration टाइप करें being commission received from ashok traders yd check number 555 555 deposited in SBI अब control और A keys एक साथ प्रेस करें और इस voucher को accept करें IA short में एक और transaction record करके देख लेते हैं 2 मई 2020 को हमारे customer Mohan Traders ने हमें माल का order देते हुए 10,000 रुपए नकल advance दिये दिखिए इस transaction में प्रभावित होने वाले दो खाते हैं एक Mohan Traders और दूसरा cash account का Mohan Traders personal account है और cash account real account है Golden Rules of Accounting के अनुसार Mohan Traders का खाता credit होगा और cash account debit होगा IA transaction को record कर लेते हैं सबसे पहले date डालें यहाँ पर party का नाम सेलेक करें चुकि इस party का laser नहीं बना हुआ है तो tally में काम के बीच laser बनाने के दो तरीके हैं या तो alter और c प्रेस करें यह देखे लेजर creation screen आ गई है या यहाँ उपर दिखाई पढ़ रहे create पर जाकर enter प्रेस करें यह देखे लेजर creation screen आ रही है अब हम Mohan Traders का laser बना लेते हैं यहाँ amount डालें यह देखे bill wise details की window आ रही है इसका क्या उप्योग है यह हम आपको आगे बताएंगे अभी या तो आप इसमें on account select कर लें और आगे बढ़ जाएं या फिर backspace से वापस receipt voucher creation window पर आ जाएं यहाँ F11 प्रेस करके company features में जाएं और enable bill wise entry को no कर दें और इस change window को accept करने ऐसा करने पर जब आप आगे काम करेंगे तो bill wise details की window नहीं आएगी यहाँ हमें फिर से amount डालना होगा एंडर प्रेस करके आगे बढ़ें यहाँ पर DR ही रहने दें यहाँ cash account select करें और अब यहाँ narration type करके इस voucher को accept करने जब तक आप maintain bill wise details option को समझ नहीं लेते तब तक इस तरह की window आने पर या तो आपको on account select करके आगे बढ़ना है या फिर F11 की सहायता से इस option को no करना है अभी हमने receipt voucher में जो transactions record किये हैं उन्हें हम day book में कैसे देख सकते हैं और इन transactions में हमने जो laser उपयोग किये हैं उन पर इन transactions का क्या प्रभाव पड़ा यह हम आपको सभी vouchers को समझाने के बात बताएंगे दोस्तों हर वीडियो में हम कुछ नई बातें डिटेल में समझाते हैं और बाद में उनको शौट में उपयोग करते हैं झाल झाल झाल